इस प्रोग्रेशन में एक समसे इंपोर्टन चीज होती है एपी जीपी अच्पी के बाद इस पेशल सीरीज इस पेशल सीरीज एक ऐसा section है जिसका competitive exam में बहुत यूज होता है और एपी EP और HP का यह Mixed Part Mixed Part है कैसे जैसे अगर मैं एक सीरीज लिखूं 3 5 7 9 11 13 आप देखते ही बोल देंगे यह AP है राइट पर अगर मैं एक सीरीज लिखूं सपोज 3 पहले एक्जामपल देता हूं फिर पढ़ते हैं 8 15 24 35 अगर आप ध्यान दें तो इनका डिफरेंज जो है जैसे इ इसका डिफरेंज 9 11 इसका डिफरेंज 11 मिस डिफरेंज सेम नहीं है पर यह एक सीरीज है और इसे हम बोलते हैं स्पेस्चल सीरीज कैसे है स्पेशल यह पी तो आपको इस पाड़ना है एक पड़ना कि जैसे अगर ध्यान दे 3, 8, 15, 24, 35 and so on, अगर मैं इनका डिफ्रेंस देखूं, डिफ्रेंस जो है वो सेम नहीं है, पर अगर डिफ्रेंस को हम ध्यान से देखें, तो डिफ्रेंस एक सीरीज फॉर्म कर रहा है और AP की, देखें 5, 7, 9, 11 is called special AP, suppose मैं एक सीरीज लिखू, मालो मैंने एक सीरीज लिखी 1, 4, 7, 10, 13, एक सीरीज लिखी 1, suppose x, x square, x cube, x power 4, ये AP है, ये क्या है, GP, अगर हम इन दोनों को मिलाकर लिखें तो 1, 4, x, 7, x square, 10, x cube, plus 13, x4, and so on, this is called, this is called AG, आर्टमेटिको जेमेटिक सीरीज, कैसे, देखें, ये 1, 4, 7, 10, 13, AP में हैं, 1, x, x square, x cube, up to x power 4, ये GP में, यानि, ये आर्टमेटिको जेमेटिक सीरीज होगे, तो जब हम स्पेशल सीरीज पढ़ते हैं, तो basic of AP, GP और HP का concept के लिए होना चाहिए, मतलब ये progression का advanced part है, अगर आपको स्पेशल सीरीज बनता है, तो by default AP, GP, HP आता होगा, otherwise आप नहीं कर सकते हैं, जैसे AP का एक और example दूँ, suppose मैं एक सीरीज लिखू, 2, 5, 8, 3 का difference है, 11, 14, एक और सीरीज लिखी मैंने, suppose 3, 7, 11, 15, 19, अब मैं एक सीरीज लिखू, 2 x 3, प्लस, 5 x 7, प्लस, 8 x 11, प्लस, 11 x 15, प्लस, 14 x 19, ये इंटु है, या तकिका point नहीं है, अब देखे, ये भी एक special AP है, special AP, right, इसमें 3 सीरीज भी हो सकते हैं, मैं लिखू, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 3 नहीं, या 3, 4, 5 भी लिख सकते हैं, 3, 4, 5, अब देखे, इसमें 2 का difference है, इसमें भी 2 का difference है, इसमें भी, तो अगला time होगा, 5, 6, 7, next time क्या होगा, 1, 3, 5, फिर next time होगा, 7, right, 8, and 9, this is also our special AP, clear है बात, अब यहां पर ये arithmetic or geometric series है, कई बार SCB series मिल सकती है, जैसे मैं लिखू, 3, plus 8X, plus 15X square, plus 24X cube, plus 35X power 4, and so on, अब यहां पर अगर हम नोटिस करें, तो ये 3, 8, 15, 24, ये special AP है, 1X, X square, X cube, ये special GP है, वो सरी, ये GP है, इसे हम special arithmetic or geometric series बोलेंगे, तो यहां पर कई सारे, इसके लाबा भी और series मिलेंगी, तो कई different type की advanced level की series मिलेंगी, इसलिए हम इसे misllineous progression भी बोल सकते हैं, ये misllineous problems भी बोल सकते हैं, सम special series में हम additional part को cover करेंगे, तो इसको systematic कैसे पढ़ेंगे, वो समझाता हूं आपको, तो सबसे पहले हम AP वाला concept cover करेंगे और special AP वाला, then उसके बाद AG, then उसके बाद special AG, right? Yes, special AP के पहले, हम कुछ basic fundamental concept develop कर लें, जैसे sigma N, sigma N मतलब 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 up to N, sum of first N natural number is called sigma N and summation of this series is N, N plus 1 by 2, right? Next बात करते हैं, sigma N square, sigma N square means 1 square, 2 square, 3 square, 4 square, 5 square, up to N square. This is sigma N square and value of this is N, N plus 1, 2 N plus 1 by 6, right? Next बात करते हैं, sigma N cube, sum of first N natural cube numbers, 1 cube, 2 cube, 3 cube, 4 cube, up to N cube and this is N into N plus 1 square by 4, कई बार ऐसा भी लिखते हैं, sigma N का whole square, यह 3 series आपके लिए बहुत useful होने वाली हैं, right? Note down, इसके लाभा कई बाहर, sum of first N even natural number देखें हम, जैसे 1, पहले odd देखें हैं, 1 plus 3 plus 5 plus 7, up to N term, this is N square. Sum of even natural number, 2, 4, 6, 8, up to N term, N into N plus 1, N into N plus 1, right? Note down? Yes, now special series का, हम सबसे पहले special AP की बात करें, so special AP में हम एक एक टाइप को कावर करेंगे, क्या-क्या पूछा जाएगा वो बताऊंगा, जैसे suppose question है, 1, 3, 3, 5, basic question से करते हैं, 5, 7, 7, 9, up to N term, suppose, find, अब क्या-क्या पूछा जा सकता है इसमें, नमबर 1, normally इस type की जो series होती है, जो multiply वाली होती है, इसमें N term नहीं पूछते हैं, some of N term पूछते हैं, फिर भी मैं आपको एक आइडिया देता है, हो सकता है आप से N term पूछें, हो सकता है आप से 23rd term पूछें, maybe 29 term, अगर N term निकाल लिया तो फिर तो आप N के place पे कुछ भी S60, मैं बोलू S18, कुछ भी निकाल सकते हैं, अगर SN निकालना आपको आगया, पर हम बिल्कुल basic से भी समझें, कि TN पूछा होता, तो हम क्या करते हैं, अब 1357, अगर हम इसमें ध्यान दें, तो इसको जैसा यह series बनती, बिल्कुल उसी order में करते हैं, सबसे पहले अगर हम देखें, 1, 3, 5, 7, यह एक AP है, बिल्कुल basic से बता रहा हूँ, 3, 5, 7, 9, यह एक AP है, अगर मैं आप से बोलूँ, इस AP का net term बताईए, तो इस AP का net term होगा, A, प्लस N, माइनस 1, यह mentally करना है, यानि 2N, माइनस 1, ऐसे अगर इस AP का net term बोलूँ, dash लिख लेते हैं, तो आप बोलते 3 प्लस N माइनस 1 इंटू 2, तो आप बोलते 2N प्लस 1, तो इसका मतला अगर यह जो given series है, इसका मुझे net term लिखना होता, तो मैं लिखता, 2N माइनस 1 इंटू 2N प्लस 1, अगर net term पूछा होता, तो यह answer होता हमेशा answer को cross check करो, suppose मैं N की जगे 3 रख दूँ, तो क्या होगा, 6-1, 5, 6-1, 7, यानि मैंने net term सही निकाला है, तो number 1 तो यह हुआ, normally इस type में नहीं पूछते हैं, क्योंकि इसका net term निकालना बहुत simple होता है, अब second important thing, कि अगर net term नहीं पूछा है, या पूछा है, इसके तो 18 to 36 minus 1, 35, 36 plus 1, 37, अगर पूछा होता तो, मैं आप से बोलता कि 41 term बताओ, तो आप इसमें 41 रख दियते हैं, तो 82 minus 1, 82 minus 1, 81 into 83 हो जाता है, एक तो यह step होई, second आप से पूछा जा सकता है, sum of N term और particular sum, ठीक है, अब वो कैसे निकाल लेंगे, उसकी बात करते हैं, अब अग अगर sum of N term पूछा होता हमाल लीजे, तो क्या करते है, sum of N term के लिए, सबसे पहले TN के आया हमारे पास, देखिए, TN है, 4N square minus 1, अगर कभी भी याद रखिए, option में, option से भी होते हैं, अगर N term या sum of N term पूछा तो बिलकुल option से कर सकते हैं, कैसे करेंगे वो बताता हूँ, पर पहले equation को method से समझे, तो सबसे पहले हम समझें कि TN मुझे मिला, अगर मैंने इसको solve किया, तो TN मुझे मिला 4N square minus 1, अब अगर मुझे SN बताना है, तो SN का मतलब होता है, sum of first N term, right, इसका मतलब इसमें N के प्लेस पे वैसे आगे चलके direct करेंगा, N के प्लेस पे जब रख रखेंगे तो मिलेगा 4 into 2 का square minus 1, N के प्लेस पे 3 रखेंगे तो मिलेगा 4 into 3 का square minus 1, ऐसे ही N के प्लेस पे N रखेंगे तो 4 into N square minus 1, right, अब आपको बताना है, sum of N term, तो T1, T2, T3 को क्या करेंगे, step से working step, add T1, T2, T3 up to TN, तो अगर मैं add करूंगा, तो मुझे मिलेगा S N, और क्या हो जाएगा, अगर आप ध्यान दें, तो इसमें 4 times, पूरे term में common हैं, तो 4 हमने common लिया, तो 1 square, 2 square, 3 square, up to N square, यहाँ पर क्या होगा, minus common ले लें, तो 1 plus 1 plus 1, up to N times, right, इसका मतलब मुझे S N मिला 4 times of sigma N square minus of N, right, 1, 1, 1, 1, 1, 1, जुड़के जैसे 1, 1, 1, 1, 1, 5 time तो 5, 10 time तो 10, 10 time तो N time तो N, यहाँ पर यह आगया, आप मुझे सिग्मा N square पता है, क्या होगा, N into N plus 1 into 2N plus 1 by 6 minus N, अगर subjective question है तो इतना भी छोड़ सकते हैं, objective question में depend हो उनकी कहां तक कि step solve करना, आप मैं अगर बोलू हमसे N common ले लो, तो आप चाहो तो N common ले सकते हो, एक cancel हो जाएगा, तो 2 by 3, इसका multiply करो, 2N square plus 2N plus 1, 3N plus 1 minus of 1, अगर मैं finally answer लिखूं, तो मैं लिखता N times N by 3, 2N square plus 3N, 3N नहीं, 2N नहीं, 4N square plus 6N, 2 का multiply हुआ, plus 2N minus 3, तो minus of 1, यह इसका answer है, अब suppose यह answer मेरा correct है कि नहीं है, वो देखना है, और option भी इसी तरह के मिलेंगे, तो एक simple सा तरीका है, कि अगर हम sum of 2 term देखें, तो कितना आएगा, 15 plus 3, 18, अगर मैं यहाँ पर N के place पर 2 put कर दूँ, तो मुझे logically 18 मिलना चाहिए, तो 2 by 3, 2 put किया 2 का square 4, 4, 4, 16, 6, 2, 12, minus 1, यह हो गया 2 by 3, यह हो गया 28 minus 1, 27, यह cancel, देखें, 80, मतलब मैंने बिल्कुल सही किया, तो objective question में अगर term of N term या sum of N term बोले, तो आप N की value एजूम कर सकते हैं, और याद रखिएगा term में और sum में क्या difference है, sum मतलब उस particular position की value होती, जैसे मैं बोलू 4 term तो 1, 2, 3, 4 यह होगा, पर मैं बोलू sum of 4 term, तो पहले 4 term का submission में बोल ला हो, यानि 1st term भी एड़ होगा, 2nd भी एड़ होगा, 3rd भी एड़ होगा, और 4 term भी एड़ होगा, तो इसमें important बात यह है, कि option से भी बहुत होता है, progression में, option बहुत help करते हैं, but depend on, कि option अगर end term के लिए पूछा है तो, नहीं तो method आपको clear होना चीए, बहुत ही simple approach है, इसमें 2, 3 types होती है, series की, एक-एक types को अम cover करते हों, चलते हैं, चैप्टर आपका बहुत अच्छे ज़े cover हो जाएगा, no down, yes, next question देखते हैं, देखिए क्या है, 1, 2, 5, 2, 3, 6, 3, 4, 7 and so on, यह 3 AP से मिलके बना है, कौन-कौन सी, यह केबल समझाने के लिए आपको बता रहा हो, 1, 2, 3, 1 AP है, 2, 3, 4, 1 AP है, 5, 6, 7, 1 different AP है, right, अगर मैं इसमें बोलू हूँ आप से, नॉलमली इसमें सम आफ एंटम पूछते हैं सीरीज में, पर सम आफ एंटम और एंटम दोनों ही हम निकालेंगे, और यह निकालने के बात, मैं आप से बोलू कि S 30 बताओ तो आइन के प्लेस पे 30 रख दो, तो टी 20 बताओ तो आइन के प्लेस पे 20 रख दो, बिल्कुल सिंपलेस्ट अप्रोच से करना है, यह एक एक टाइप कवर करते हूँ, चलते हैं से हम टाइप 1 माल लेते हैं, अब देखिए, यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो इसका अनेक्टम लिखूँ, तो 1, 2, 3 का अनेक्टम N होगा, 2, 3, 4 का आइन प्लस 1 होगा, 5, 6, 7 का आइन प्लस 4 होगा, कभी भी अनेक्टम निकालके क्रॉस चेक्ट जगू करिए, जैसे अगर अनेक्टम में 3 रखूँ तो 3, 3 प्लस 1, 4, 3 प्लस 4, 7, अब इसके बाद, सेकेंड इस्टेप होती है, इसका मल्टिप्लाय करना, तो इसका मल्टिप्लाय किया, तो N स्क्वेर, प्लस 5N, प्लस 4, वाइट, इसका मल्टिप्लाय किया, डिरेक्ट भी कर सकते है, N क्यूब, प्लस 5N स्क्वेर, प्लस 4N, इसके बाद, स्टेप आपको पता है, प्लस N इकूल टू 1, 2, 3, अब कुछ एक कंसेप बना ली जाए, अगर TN, बड़े से बड़ा यह होगा, N क्यूब, प्लस BN स्क्वेर, प्लस CN, प्लस D है, तो जब आप 1, 2, 3, 4 पुट करेंगे, तो आपको इस से हमेशा S N मिलेगा, A सिग्मा N क्यूब, B सिग्मा N स्क्वेर, C सिग्मा N, प्लस D N, प्लस D N, राइट, तो यहाँ पर अगर मैं करूँ, तो क्या होगा, राइट, तो अगर हम N की जगे 1, 2, 3, 4 पुट करते हैं, तो हमें पता है, क्यों ऐसा होता है, वो भी आपको पता, यह 1 क्यूब, 2 क्यू सिग्मा N स्क्वेर, प्लस ओफ, 4 टाइमस ओफ सिग्मा N, अब आपके पास इन सब की वैलू है, पुट कर दीजिए, N, N प्लस 1, तो यह N क्यूब है, तो N स्क्वेर, इंटू N प्लस 1 का होल स्क्वेर बाइ 4, यह N स्क्वेर है, N, N प्लस 1, 2 N प्लस 1, बाइ 6, प्लस 4 है, 2, क्या करेंगे, वैसे आप इतना भी छोड सकते है, N इंटू N प्लस 1 बाइ 2 कॉमन ले लिजिए, सभी का कॉमन है, तो है मिला N, N प्लस 1 बाइ 2, यहां मिला 5 बाइ 6 टाइमस, 2 N प्लस 1, और यहां मिला 2, राइट, नहीं 4, क्योंकि बाइ 2 भी कॉमन लिया था हमने, 4, ज्यादा है, इसका भी LCM ले ले, N, N प्लस 1 बाइ 2, यह हुआ N स्क्वेर प्लस N और 6 LCM आएगा, तो हम डिरेक्टली लिखते हैं, 6 N स्क्वेर प्लस 6 N, राइट, प्लस 10 N प्लस 5, प्लस और 24 बाइ 6, अच्छा, यह बाइ 2 कॉमन लिया थे, कि छोटी-छोटी चीजे ध्य बाइ 3 होगा, बाइ 3 होगा, तो इसका मतलब मुझे यहाँ पर चेंज आएगा, LCM 6 ही आएगा, पर क्या चेंज आएगा वो बता रहा हूँ, छोटी-छोटी चीजें कई बार हमारे दिमाग से निकलती है, 6 था, 2 कॉमन लिया तो 3 बचा, अब बोलिये, 3 N स्क्वेर प्लस 3 20 N, यहाँ पर LCM 6 आया, यहाँ पर यह होगा, 5 2 जा 10, 20 N प्लस 10 प्लस आफ 24 बाइ 6, राइट, अब यह ओवरॉल हम देखें, तो 12 हो गया, तो N N प्लस 1 बाइ 12, 3 N स्क्वेर प्लस 23 N प्लस 34, कभी भी आपको कॉन्फिडेस ना आए, तो मैं आपको एक्सरेशन दूँगा, जैसे N की जगे माल लो में 2 ले लूँ, तो इन 2 तम का समिशन क्या 10, यह हुआ 18, 36, यहनि 46 आना चाहिए, N की जगे 2 रखके देखें, अगर कहीं गलत क्या होगा, तो पकड़ में आजाएगा, 2, 2 प्लस 1, 3, बाइ 12, अब देखें आंदा करें, 2 का स्क्वेर 4, 4, 3 जा 12, 46 प्लस 34, राइट, यह 6 से 2 ताइम कैंसल, यह भी 2 ताइम कैंसल, तो 6, 23, 17, यह हो गया 46, इस इस 46, मतलब मैंने सही किया, तो आप्शन से कोशन को बिल्कुल ऐसे ही करना है, N की वैलू रखके, आप क्रॉस चेक कर सकते हो, मैथट से यह टाइप सब से सिंपलेस टाइप कहल चलेंगे, नोट डाउन,